हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज बात करेंगे बीएसएफ कांस्टेबल के पदों पर, काफ़ी बढ़िया पदों पर, यानी कि सीमा सुरक्षा बल के पदों पर बहुत ही अच्छी भर्ती निकल के आ चुकी है। यानी कि सीमा सुरक्षा बल में बहुत ही अच्छी भर्ती निकल के आ चुकी है। कौन-कौन से कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल यानी कि आवेदन कर पाएंगे, किस राज्य और ज़िले के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे, कैसे फॉर्म को फिल करना होगा, सारी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में दी जाएगी। बस वीडियो को आप टोटल कंप्लीट देखते रहेगा, तभी सभी क्वेश्चन के डाउट आपके क्लियर हो पाएंगे। ऑफिशियल वेबसाइट पर जो आप सभी के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसे भी आप सभी को दिखाने वाले हैं और कैसे फॉर्म फिल होगा, फॉर्म को फिल करके भी आप सभी को दिखाएंगे। आप सभी को इस भर्ती में सारी जानकारी दी जाएगी दोस्तों। बस वीडियो को आप टोटल कंप्लीट देखते रहिएगा, तभी सभी क्वेश्चन के डाउट आपके क्लियर हो पाएंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको बता दिया जाए, जो कैंडिडेट इस चैनल पर नए वॉच कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा लें, ताकि उनके राज्य और ज़िले से, यानी कि सभी के राज्य और ज़िले से कोई भी नया नोटिफिकेशन, कोई नई भर्ती निकल के आएगी तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बता सकें। तो दोस्तों इस भर्ती पर जो, यानी कि इस भर्ती के लिए जो इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आप सभी के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है उस पर हम आप सभी को लेके चलते हैं। तो यहाँ पे आप सभी को इस भर्ती की ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर लेकर चलते हैं। तो यहाँ पे आपको भर्ती की ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर लेकर आ चुके हैं। यहाँ पे दोस्तों आप चेक कर पा रहे होंगे जो कि पोस्ट नेम जी, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे बीएसएफ कांस्टेबल जीडी के पदों पर भर्ती निकाली गई है, यानी कि पोस्ट नेम। और यहाँ पे इंटर नेम जो यहाँ पे निर्धारित किया गया है बीएससी, यहाँ पे बीएसएफ रैली भर्ती यहाँ पे निर्धारित की गई है। और यहाँ पे ट्रेड जो आप देख पा रहे होंगे वो बीएसएफ जीडी कांस्टेबल के पदों पर भर्ती निकाली गई है। और यहाँ पे जो एनसीसी है, एनसीसी यहाँ पे आपको कंप्लीट किया होना होगा, अगर नहीं है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, आपको इस भर्ती में बिल्कुल जाने का अवसर मिलेगा। सिंपल और सिंपल 10वीं और 12वीं के पास भी कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन बिल्कुल ही बिल्कुल कर पाएंगे। यहाँ पे आइए बता दिया जाए ऑर्गेनाइजेशन नेम, तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन नेम जो है वो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है। और यहाँ पे जॉब कैटेगरी आपको पता ही होगा जो कि ये defence job भर्ती है। और यहाँ पे who can apply, यानी कि all India vacancies all state, यानी कि ये भर्ती जो निकाली गई है ऑल इंडिया के सारे कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे, चाहे जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हों, सबके लिए ये भर्ती निकाली गई है। वैकेंसीज यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ओपन रैली भर्ती, यानी कि ये भर्ती बिल्कुल रैली भर्ती निर्धारित की गई है। और यहाँ पे एप्लीकेशन मोड के बारे में आपको बता दिया जाए तो आप देख पा रहे होंगे आपको फॉर्म को बिल्कुल ऑनलाइन ऑनलाइन माध्यम से आपको आवेदन करना होगा। जेंडर यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि मेल एंड फीमेल, यानी कि इस भर्ती में सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें महिला और पुरुष दोनों कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। जॉब लोकेशन के बारे में आपको बता दिया जाए, ऑल ओवर इन इंडिया, यानी कि आपकी इंडिया में किसी भी कोने में कहीं भी जॉब लग सकती है। ट्रांसफ़र कराते समय आप कहीं भी अपना जॉब लोकेशन यानी कि जॉब कहीं भी अपना चूज करके वहीं पर आप जॉब कर पाएंगे। यहाँ पे टोटल पोस्टों के बारे में आप सभी को बता दिया जाए तो अभी तक टोटल पोस्टें कुल कितने पदों पर निकाली गई हैं ये निर्धारित नहीं किया गया है। बाकी ये भर्ती निकल के आ चुकी है। यहाँ पे बीएसएफ की ये जो भर्ती निकाली गई, इस भर्ती में एप्लीकेशन फॉर्म फीस कितना लगेगी तो अभी तक ये भी निर्धारित नहीं किया गया है। दोस्तों यहाँ पे आइए बात कर ली जाए बीएसएफ कांस्टेबल वैकेंसी डिटेल्स के बारे में। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सबसे पहले इस भर्ती की एज लिमिट के बारे में, यानी कि एज में काउंटिंग के बारे में, एज लिमिट के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे 18 वर्ष से 25 वर्ष के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। एज ऑन यहाँ पे एज में काउंटिंग 1 फरवरी 2023 से की जाएगी। एज रिलैक्सेशन, एज में छूट के बारे में आपको बता दिया जाए तो यहाँ पे S C, S T, O B C candidate को रिलैक्सेशन यानी कि गवर्नमेंट की तरफ से छूट दिया जाएगा, जो कि दोस्तों यहाँ पे आप नोटिफिकेशन में चेक कर पा रहे होंगे। S C, S T candidate को 5 वर्ष का छूट और ओ बी सी कैंडिडेट को 3 इयर्स यानी कि 3 वर्ष का छूट दिया जा रहा है। बीएसएफ ओपन रैली भर्ती की एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में आपको बता दिया जाए तो आप देख पा रहे होंगे सिंपल और सिंपल 12वीं के पास भी कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। और दोस्तों आपको बता दिया जाए इनको जो 12वीं के पास कैंडिडेट हैं वो अगर शादी उनकी हो चुकी है तो वो बिल्कुल भी फॉर्म आवेदन नहीं कर पाएंगे, उनको अनमेरिड ही होना होगा। और यहाँ पे हमको, यहाँ पे आपको बता दिया जाए कि आपको यहाँ पे बता दिया जाए जो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे हर सब्जेक्ट में 45% मार्क्स आपके होने चाहिए, आपको अनमेरिड भी होना होगा। दोस्तों यहाँ पे आइए आप सभी को बता दिया जाए कि ये जो भर्ती निकाली गई इस भर्ती में बीएसएफ कांस्टेबल की एसआई जो भर्ती निकाली गई है इसमें फिजिकल टेस्ट के बारे में बात कर लिया जाए तो यहाँ पे सबसे पहले मेल कैंडिडेट के बारे में बात करेंगे तो मेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे हाइट आपको बता दिया जाए एक सौ छाछठ सेंटीमीटर की और फीमेल कैंडिडेट की जो हाइट निर्धारित की गई है एक सौ बावन सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए। All north Indian zone candidate के जो मेल बिलोंग करते हैं उनके लिए हाइट यहाँ पे 160 सेंटीमीटर की होनी चाहिए। और चेस्ट के बारे में बात कर लिया जाए तो आपको बता दिया जाए सेवेंटी प्लस फाइव यानी कि स्पेंड करने पर 75 सेंटीमीटर का चेस्ट आपका होना चाहिए दोस्तों। और यहाँ पे आइए आप सभी को बता दिया जाए वैकेंसी डिटेल्स के बारे में। तो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन चेक कर पा रहे होंगे, पोस्ट नेम यहाँ पे जीडी कांस्टेबल है और यहाँ पे टोटल पोस्टें जो हैं ओपन रैली निर्धारित की गई है और रैली स्टार्टिंग डेट अभी तक निर्धारित नहीं की गई है।
किस स्टेट के लिए तो आपको बता दिया जाए ऑल स्टेट यानी कि ऑल इंडिया सभी स्टेट के लिए ये भर्ती निकाली गई है। और यहाँ पे दोस्तों आइए बात कर ली जाए जो भर्ती निकाली गई है बीएसएफ रनिंग टेस्ट के बारे में, यानी कि इस भर्ती के रनिंग टेस्ट के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे आप कैटेगरी रनिंग, लॉन्ग जंप और हाई जंप चेक कर पा रहे होंगे दोस्तों। तो यहाँ पे सबसे पहले आइए बात कर ली जाए मेल कैटेगरी के बारे में। तो मेल के लिए जो रनिंग निर्धारित की गई है वो पाँच किलोमीटर यहाँ पे बिल्कुल चौबीस मिनट में कंप्लीट करनी होगी। लॉन्ग जंप यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ग्यारह फीट तीन इंच इनको कूदना होगा और हाई हाई जंप आप देख पा रहे होंगे चार फुट इनको कूदना होगा दोस्तों। और यहाँ पे आइए फीमेल कैंडिडेट के बारे में बात कर लिया जाए तो फीमेल कैंडिडेट की रनिंग टेस्ट जो निर्धारित की गई है 1600 मीटर की रनिंग बिल्कुल आठ मिनट तीस सेकंड में कंप्लीट करनी होगी। और यहाँ पे लॉन्ग जंप जो फीमेल कैंडिडेट के लिए है वो नौ फीट तीन इंच इनको कूदना होगा। और यहाँ पे जो हाई जंप निर्धारित किया गया है तीन फीट तीन इंच इनको कूदना होगा दोस्तों। और यहाँ पे आइए बात कर ली जाए ये जो भर्ती निकाली गई इस भर्ती के कुछ ज़रूरी दस्तावेजों के बारे में, यानी कि यहाँ पे BSF application form fees required document यानी कि ज़रूरी दस्तावेजों के बारे में। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे photo and signature light colour background photo आपके पास होना चाहिए, यानी कि फ़ोटो भी आपके पास होना चाहिए और सिग्नेचर फ़ोटो के बैकग्राउंड पर कोई भी कलर आपका होना चाहिए। एजुकेशन सर्टिफिकेट के बारे में बात करेंगे तो आपको बता दें सिंपल और सिंपल बारहवीं के पास भी कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन भी कर पाएंगे। और आपको बता दिया जाए डोमिसाइल सर्टिफिकेट और कास्ट सर्टिफिकेट यानी कि जाति प्रमाण पत्र और अधिवास प्रमाण पत्र भी आप सभी के पास होना चाहिए दोस्तों। PAN card and Aadhaar card भी आप सभी के पास होना चाहिए। अगर आपके पास आधार कार्ड या पैन कार्ड नहीं है तो कोई दूसरा डॉक्यूमेंट लगा के इस फॉर्म को प्रूफ यानी कि आवेदन आप कर पाएंगे। और दोस्तों यहाँ पे आइए बात कर ली जाए इस भर्ती की सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो यहाँ पे यानी कि चयन प्रक्रिया के बारे में बात करेंगे, यानी कि बीएसएफ भर्ती की चयन प्रक्रिया के बारे में बात करेंगे तो फिजिकल टेस्ट और यहाँ पे मेडिकल टेस्ट होगा, रिटन एग्जाम यहाँ पे लिखित परीक्षा होगी, लास्ट में आप सभी को फाइनल मेरिट भी बना के दी जाएगी। और यहाँ पे दोस्तों आइए बात कर ली जाए ये जो भर्ती निकाली गई है इस भर्ती की यानी कि शुरुआती और लास्ट डेट क्या होने वाली है इसके बारे में आप सभी को बता दिया जाए। तो यहाँ पे दोस्तों इस भर्ती की इम्पोर्टेंट डेट यानी कि ज़रूरी तारीख, इस भर्ती की स्टार्टिंग डेट जो निर्धारित की गई है वो 20 अक्टूबर 2023 है। इस भर्ती की लास्ट डेट अभी तक निर्धारित नहीं की गई है। और यहाँ पे एग्ज़ाम डेट और एडमिट कार्ड की डेट अभी तक कुछ भी निर्धारित नहीं की गई है। जैसे ही कुछ भी निर्धारित कर दी जाएगी तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बताएंगे। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आप सभी को पसंद ही आएगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर जो भी नए कैंडिडेट हैं चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा लें।
जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। और जहाँ कहीं भी इस भर्ती में कुछ भी ना समझ में आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, हम आप सभी को रिप्लाई करके ज़रूर बताएंगे। दोस्तों आप सभी से एक ज़रूरी बात बता दें कि आप किस राज्य और ज़िले से बिलोंग करते हैं। आप अपने राज्य और ज़िले का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए ताकि आपके राज्य और ज़िले से कोई भी नया नोटिफिकेशन, कोई भी नई भर्ती निकल के आएगी तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बता सकें। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आप सभी को पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।